दोस्तों, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और वापस आकर हमारी Videos को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ सिर्फ और सिर्फ 20 दिन के अंदर घुटनों के घिसे हुए, डैमेज हुए कार्टिलेज को दोबारा बनाया जा सकता है। अगर कोई इंसान ऑपरेशन करवाने का सोच रहा है, घुटनों के दर्द के कारण अगर कोई इंसान एक कदम भी नहीं चल पा रहा और वो ये सोचता है कि अब तो उसे ऑपरेशन करवाना ही होगा, तो प्लीज़ ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से साढ़े पाँच मिनट की होने वाली है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और इस वीडियो में बताए गए इलाज को ज़रूर कीजिए। आपको इतना बेनिफिट होगा कि आप ऑपरेशन नहीं करवाएंगे और बिना ऑपरेशन के आप बहुत आराम से अपने रोज के काम कर पाएंगे, सीढ़ियां चढ़ पाएंगे। दोस्तों, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर किसी इंसान को ये समस्या थोड़े दिन से है, जैसे कि अगर किसी इंसान को एक महीना, दो महीने या तीन महीने हुए हैं, तो ये इलाज आपको सिर्फ और सिर्फ 20 दिन करना है। लेकिन अगर किसी इंसान को ये समस्या थोड़ी लंबी है, यानी एक साल, डेढ़ साल, दो साल हो चुका है, घुटनों का दर्द रेगुलर रह रहा है, कार्टिलेज बिल्कुल डैमेज हो चुके हैं, चलने फिरने में बहुत ज़्यादा मुश्किल आती है, यहाँ तक कि प्लाथी नहीं लगती, सीढ़ियाँ में एक कदम नहीं चढ़ा जाता, तो दोस्तों आपको इस इलाज को दो महीने रोजाना करना होगा। तो ये वीडियो अपने स्टार्ट करते हैं ताकि आप इसको पूरी तरह से फॉलो कर सकें। दोस्तों, उससे पहले आपको एक और जानकारी देनी है कि अगर इस वीडियो से संबंधित आपके कोई भी सवाल हो तो आप जरूर पूछिए। आप मुझसे लाइव भी पूछ सकते हैं। मैं सात से साढ़े सात रोजाना शाम को लाइव आती हूँ। अगर आपके कोई भी सवाल है तो आप तब आकर पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, इलाज बताने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहती हूँ कि आखिर कार्टिलेज घिसते क्यों हैं। कुछ लोगों के अंदर खाना खाने के बाद वायु यानी वात बहुत ज्यादा बनती है, जिसके कारण ये कार्टिलेज को सुखा देती है। कोई भी चीज हवा के संपर्क में आते ही सूख जाती है। उसी तरह से हमारे शरीर के अंदर जब वायु बढ़ जाती है तो ये हमारे जोड़ों के कार्टिलेज को सुखा देती है, हड्डियों को भी सुखाने का काम करती है, जिसके कारण हड्डियों का लचीलापन खत्म हो जाता है। थोड़ा सा टकराने पर हड्डी दर्द करने लगती है, हड्डियां खोखली हो जाती हैं, ऑस्टियोपोरोसिस का खतरा हो जाता है, जिसमें कहा जाता है कि हड्डियां कमजोर पड़ चुकी हैं। ये भी बॉडी के अंदर वायु यानी वात बढ़ने के कारण ही होता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप कैल्शियम ले रहे हैं, आप आयरन ले रहे हैं, आप प्रोटीन ले रहे हैं, जो कि कार्टिलेज को बनाने का काम करता है, जो ये जोड़ों के बीच के जो कार्टिलेज होते हैं ना, दो जोड़ों के बीच के कार्टिलेज, ये कैल्शियम और प्रोटीन से बने होते हैं। लेकिन अगर कोई इंसान ये दोनों चीजें ले रहा है लेकिन उसको लग नहीं रही, तो उसके पीछे कारण ये है कि वो जो भी चीज खा रहा है वो डाइजेस्ट नहीं हो रही, कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन कुछ भी डाइजेस्ट नहीं हो रहा, तो उसके लिए क्या किया जाए। सबसे पहले मैं आपको यही बता देती हूँ कि अगर आप कैल्शियम वाली, प्रोटीन वाली डाइट ले रहे हैं, फिर भी अगर आपके घुटने दर्द हो रहे हैं, फिर भी बॉडी में वात बन रही है, तो उसके पीछे कारण है आपका पेट। तो आपको रोजाना एलोवेरा का सेवन करना होगा। एलोवेरा जूस का सुबह खाली पेट आपने सिर्फ तीन चम्मच एलोवेरा जूस को आधे गिलास पानी में मिक्स करके पीना है। ऐसा करने से आपकी पेट की सारी मूवमेंट बहुत अच्छे से होने लगेगी, आपको कब्ज की समस्या दूर हो जाएगी। इसके अलावा जो भी आप पोषक तत्व खा रहे हैं, विटामिन मिनरल खा रहे हैं, वो आपकी बॉडी को बहुत आराम से लग पाएंगे। अब मैं आपको इलाज बता रही हूँ, लेकिन उससे पहले पांच चीजें ऐसी जान लीजिए जो कि आपने बिल्कुल छोड़ देनी है। अगर आपके बॉडी के अंदर बहुत ज्यादा वायु बनती है, वात बनती है या नर्व सिस्टम भी डिस्टर्ब हो चुका है, तब भी उन लोगों ने भी, यानी जिनका नर्व सिस्टम भी डिस्टर्ब हो चुका है, उन लोगों ने भी ये पांच चीजें छोड़ देनी है। नर्व सिस्टम डिस्टर्ब होने का मतलब क्या है कि अगर आपको साइटिका की प्रॉब्लम हो चुकी है, कोई नस दबती है, नसों में ऐंठन रह रही है, वारिकोज वेन हो चुका है, तो दोस्तों आपने दालें छोड़ देनी है। हफ्ते में एक बार ज्यादा से ज्यादा दाल खा सकते हैं। ठंडी चीजें बिल्कुल नहीं खानी, आपने वात वाली चीजें तो नहीं खानी, जैसे भिंडी, चावल, आलू, इन चीजों का सेवन तो बिल्कुल नहीं करना। इसके अलावा पित्त वाली चीजें नहीं खानी जो बॉडी के अंदर पित्त को बढ़ाए। इसके अलावा आपने खट्टी चीजें नहीं खानी और रात के टाइम तो स्पेशली खट्टी चीजें नहीं खानी। दोस्तों मैंने ये चीज पहले लाइव सेशन में बताई थी, ये पांचों चीजें, और तब किसी इंसान का मैसेज आया था कि फिर खाना क्या है, तो अल्कलाइन वाली चीजें खानी है जो कि बॉडी में एसिड को नहीं बढ़ाए, जो कि बॉडी में वात को नहीं बढ़ाए, अल्कलाइन नेचर वाली चीजें खानी है। अल्कलाइन नेचर में आता है जैसे कद्दू है, टिंडा है, पेठा है, इन चीजों का सेवन करना है जो कि बॉडी में अल्कलाइन को बढ़ाती है। तो चलिए अब जानते हैं इलाज के बारे में, जो कि सिर्फ आपने 20 दिन करना है और घुटनों का दर्द पूरी तरह से दूर हो जाएगा। दोस्तों इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहली चीज जो लेनी है वो है एक चम्मच जीरा। जीरे के अंदर आयरन बहुत अच्छी मात्रा में होता है, इसमें कैल्शियम बहुत अच्छी मात्रा में होता है, मैग्नीशियम बहुत अच्छी मात्रा में होता है। इसके अलावा इसके अंदर एंटी इंफ्लामेटरी गुण भरे पड़े हैं। तो दोस्तों हमने सिर्फ एक चम्मच ही यहाँ जीरा लेना है जो हम तड़का लगाने में इस्तेमाल करते हैं। दूसरी चीज जो हम यहाँ ले रहे हैं वो है दोस्तों काली मिर्च, और सिर्फ हमने आधा चम्मच ही काली मिर्च लेनी है। काली मिर्च के अंदर एंटी इंफ्लामेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं जो कि हमारी बॉडी को क्लीन करने का, बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करते हैं, टॉक्सिन्स को बॉडी से रिमूव करने का काम करते हैं। अगर किसी इंसान को हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है या सिर दर्द की समस्या है तो भी उनको काली मिर्च का सेवन रोजाना जरूर करना चाहिए। तो हमने यहाँ सिर्फ आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर लेना है। तीसरी चीज जो हम यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं वो है दोस्तों मेथी दाना। तो एक चम्मच मेथी दाना लेना है। मेथी दाने की क्या गुण है मैं ये मान सकती हूँ आपको इसके बारे में पता होगा, क्योंकि मेथी दाना एंटी इंफ्लामेटरी गुणों से तो भरा ही हुआ है, यानी ये सूजन को तो दूर करता ही है, साथ ही साथ ये डायबिटीज को क्योर करता है, खून को साफ करता है, खून को पतला करता है, बुरे कोलेस्ट्रॉल को शरीर से बाहर करता है। इसके अलावा ये वात नाशक तो है ही, कफ नाशक तो है ही। तो दोस्तों हमने यहाँ सिर्फ एक चम्मच ही मेथी दाने का इस्तेमाल करना है। चौथी चीज एक और लेनी है, लेकिन पहले जान लेते हैं इसे बनाना कैसे है। तो हमने इन तीनों चीजों को बहुत अच्छे से पाउडर फॉर्म में तैयार कर लेना है, यानी कि हमने इन तीनों चीजों का पाउडर बना लेना है और इसमें से सिर्फ हमने आधा चम्मच पाउडर लेना है। नॉर्मल पानी लेना है, जो मटके वाला नॉर्मल पानी होता है वो लेना है।
आधा चम्मच पाउडर इसमें घोल देना है। ये आपका वो ड्रिंक तैयार हो गया जो बॉडी में से वात को दूर करेगा। 20 दिन के अंदर आपके घुटनों के कार्टिलेज को दोबारा बना देगा, क्योंकि ये आपकी बॉडी में वात को नहीं बनने देगा, ये आपकी बॉडी में इन्फ्लामेशन को दूर कर देगा। दोस्तों ऐसा ड्रिंक बनाना है और इसके साथ हमने डालना है दोस्तों आधा चम्मच गुड़। लेकिन अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो किसी भी तरह का मीठा इसके अंदर मिक्स नहीं करें, नहीं तो इसके अंदर आधा चम्मच गुड़ मिक्स करें। गुड़ के अंदर बहुत अच्छी मात्रा में आयरन होता है, कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम होता है, कॉपर होता है, तो ये हमारी ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत अच्छा है, डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए बहुत अच्छा है। तो ये ड्रिंक आपने बनाना है और शाम के टाइम इसका सेवन करना है। ध्यान रखिए शाम के टाइम करना है, जब आप बिल्कुल खाली पेट होते हैं, 4 से 5 बजे के बीच में, उस टाइम आपने इसका सेवन करना है और चाय बिल्कुल छोड़ देनी है। इसके अलावा आपने रोजाना 1 चम्मच देसी घी का सेवन करना है। आप इसको कैसे भी कंज्यूम कर सकते हैं। इसके अलावा एक चीज शायद आपको पता होगी कि गलत तेल खाने से ये बीमारी आती है, तो देसी घी आपको बताया जा रहा है जो कि हमारी बॉडी में से खुश्की को, हवा को दूर करने का काम करता है। तो दोस्तों ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन यहीं तक थी जिसके द्वारा आप 20 दिन के अंदर घुटनों के दर्द को दूर कर सकते हैं, कार्टिलेज को दोबारा बना सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, आपके काम की है, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आपके कोई सवाल हो या आप मुझे कोई सजेशन देना चाहते हैं, सुझाव देना चाहते हैं, तो ज़रूर आप दीजिए, ज़रूर पूछ सकते हैं, कोई कमेंट कर सकते हैं, जिसका जवाब आपको ज़रूर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।